अगर आम आदमी पार्टी की सरकार नहीं बनती है या आप मुख्यमंत्री नहीं बनते है या आप लोग जो विजन लेके चल रहे हैं वो नहीं होता है तो क्या गैरेंटी है कि आप या कुआ या गड़ा इसको कभी भवेशे में नहीं चुनेंगे देखो पहले में बताया कि मैं लालच के लिए नहीं आया हूँ और आप सुब सुब बोलिए गुजरात की साड़े चे करोड़ जनता इंतजार कर रही है और आप इस तरह से सब्द बोलेंगे तो उसको जब बोलते हैं आप आदमी पार्टी की सरकार नहीं आ रही है तो उनको दूख होता है क्यूं क्यूंकि रात दिन वो इंतजार कर रहे हैं अचा दूसरा आप को और खड़े की बात की आपने पहले भी बोला मेरे पास दोनों तीनों पार्टी आई थी अगर मुझे सब्ता ह ही चाहिए तो मैं सता के पास जाता में गुलाम थोड़ी नहीं हूं मैं वहां खड़ा रहता हूं जहां लाइन मेरे पीछे चरूओ दी और सवाल यह कि मैं संगर्ष करने वाला आदमी हूं जो अच्छा करता है ना वह बहले छोटा सा छोटा हो मैं उसके साथ हूं मुझे जरूरत नहीं है कि मैं सता के तक पहुंच जाओं लेकिन मुझे जरूरत यह है कि मैं अच्छे आदमी के साथ हूं अच्छी पार्टी के साथ हूं जो बच्चों के लिए सोचती है जो किसानों के लिए सोचती है जो करमचारियों के लिए सोचती है तो इसलिए आप चिंता है मारी जनता को गिना दीजे जहां आपको पूरा विश्वास है कि इस बार आप लोग सूपड़ा साफ करेंगे पाँच सिट के आपको भी 15 सिट में गिना दूग अजोग ना दीजे आथी के आप आईये मोर भी जीत रहा हूं, कच में मांड भी जीत रहा हूं, कितने गिना हो बदाओ, यह तो आपी सवराष्ट की हुई, यह तो आपने वो सीटे गिना दी, अपनी भी सीट आपने जोड़ दी इसमें, लेकिन आपके ही नेता, सूरत से हमने देखा कि उन्होंने नॉम उसको जवाब देगी आठ तारीकों बाजपा को, बाजपा को इसा नहीं करना चाहिए, यार ऐसा है तो आप चुना भी खतम कर दीजे ना, लोक चाहिए खतम कर दीजे आपका राज एक करो, मजा करो, वो सालों से सालों तक चुना क्या जरूत है, आप उनको दराते हैं, ध इतना तो पता होता है कि आंदोलों कर रिजाते हैं को सराब नहीं पीता है, और दिन में नहीं पीते हैं, ये भी उन लोगों को मालूम नहीं, कहने का दात पर एक बाजपा के 8 डिसेंबर तक सभी कुछ होगा, हमेरे कार्यकरताओं को डराना, धंकाना, हमला करना, मेरे पे जान लेवा हमला किया था, कई बाजपा के नेताओं ने कहा कि हमेरी पार्टी राक्ष्छा सही सुधान भाई तुमें जिंदा मार दालेगी, मैं के मेरे पास भगवार ने आपका आसीर वाहते, चिंता मत करिए, मैं जिंदा रहूँगा, तब तक जिंदा रहूँगा, से कि रही महारस्टी सरकार की रही गिए आपने देखा है सिन्देजी उठाकर ले गए आपने देखा अस्ताम की उठाकर ले गए आपने देखा सीवराज पाट सोभाय तो मैं हike रहाओ मध्योपर्द्वय क्या जबूत एक है खत्म करना लोक साई् पार दो कि गुजरात की जंता उनको जवाब देगी इशुदान जी एक समय था बस कुछी समय पहले आप लग yardım के अप हो की यापकी है मेरा सवाल कई है की पत्रकारिता से राज नीती पितना आलग और किенно आपके लिए अलग सा अनुभव है या क्या अलग आप देखते हैं देखो मेरे कोई सभी बता हूं मेरे फेमिली में सरपंच का सदस्चत भी नहीं रहा कोई और पत्रकारिता में एक लगजरी लाइफ होती है खाना टाइम पे होता है अब जब मैं स्टेज पर था मदब की चैनल एड था तो फिल्ड वालों के मान ओगे मैं 15 मेनने में एक लाख 15 जार किलोमेटर का टूर किया है मैंने घाड़ी में सोता हूं गाड़ी में खाणा खाता हूं और मयून थी नहीं होती है मेरे फेमिली को मुझे दो दिन मनाने मलगे थे उन्होंने कहा कि आर पॉलिटिक्स में प्लू जू यह हमक्याुं coal मेरा बूतिसका करनाएं अब तो साथ है दो दिन मैंने मुझे मनाना पड़ा इसलिए मनाना पड़ा उन्होंने करते भों गंदी राजनीती है अब इससे हैट तो युदा द॥ब मे मुझे बीस साल मुझे किसी और के लिए धीने दो क्या फोरुब घेए और कल ना करे कुछ हो जाए तो आपका बच्चा रहे ना रहे लेकिन में जे तभी सांती मिलेगी जब मैं गरीबों को नियाज दिला पहूंगा गरीबों के लिए लड़ूंगा तब मेरी फेमिली मानी और आज मैं आपके बीच हूँ